हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग compound interest का ये पार्ट टू देखेंगे, दूसरा क्लास है ये आज। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग। सी आई का पार्ट टू। तो जैसा कि पिछले क्लास में हम लोग देखे थे, सी आई निकालने के लिए R square plus S I, इस आर स्क्वायर में जो होता था पॉइंट दो अंक के बाद लेना है। तो अब अगर इसी में दो साल का हम लोग को सी I S I का अंतर निकालने बोला जाए तो कैसे निकालेंगे? तो करना क्या है, इस एस आई को उठा के इधर ले आना है, तो इधर आके ये माइनस में हो जाएगा, मतलब C I minus S I बराबर लिख सकते हैं हम लोग आर स्क्वायर. लेकिन इस आर स्क्वायर को कैसे रखना है, पॉइंट दो अंक के बाद। तो इस फार्मूला से हम लोग सी I S I का अंतर निकाल सकते हैं। कुछ देखते हैं इससे हम लोग एग्जाम्पल, जैसे कि आर दिया हुआ है अगर हम लोग के पास पाँच प्रतिशत, टाइम है दो साल, तो और अगर दिया है हम लोग के पास सी I S I का अंतर भी दे दिया है पचहत्तर रुपया। तो हम लोग से ये राशि निकालने के लिए बोला गया अगर, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे सी आई माइनस एस आई निकाल सकते हैं। देखें जैसे कि हम लोग पहले अभी आर स्क्वायर, तो आर है हम लोग का पाँच का स्क्वायर पच्चीस पॉइंट दो अंक पे इतना प्रतिशत हो जाएगा। तो ये और ये आपस में क्या होगा, दोनों बराबर होगा। तो हम लोग को अगर सौ प्रतिशत का वैल्यू निकालना होगा तो क्या करेंगे, सेवेंटी फाइव को डिवाइड कर देंगे जीरो पॉइंट टू फाइव से और इंटू कर देंगे सौ से। इस पॉइंट को हटाएंगे, यहाँ पे दो जीरो बैठा लेते हैं, इससे इसको काट देते हैं तीन बार में। तो मतलब ये जो हम लोग का आएगा वो राशि तीस हज़ार हो सकता है। चलिए एक और एग्जांपल देख लेते हैं हम लोग। जैसे पी दिया हुआ है मान लीजिए इसमें दस हज़ार, आर दिया हुआ है छः प्रतिशत, टाइम है दो साल। तो इसमें पूछ लिया हम लोग से C I minus S I कितना का दोनों में अंतर होगा। तो पहले हम लोग सी I S I का जो परसेंटेज निकालने का है वो देख लेते हैं। कैसे निकालते हैं, तो आर स्क्वायर और पॉइंट दो अंक के बाद इतना प्रतिशत, तो जो भी राशि है उसका हम लोग इतना प्रतिशत निकाल लेंगे, बट्टा में हो जाएगा सौ, पॉइंट को हटा देंगे अगर दो जीरो और बढ़ जाएगा, ये और ये कट जाएगा, तो मतलब अंतर जो होगा वो छत्तीस का होगा, बोल सकते हैं ऐसा हम लोग। तो देख रहे हैं इस फार्मूला से हम लोग कितना इजीली बना ले रहे हैं दो साल का अंतर को। चलिए अब आते हैं हम लोग तीन साल में, फोर थ्री इयर्स। तो इसमें सबसे पहले सी आई जो निकालेंगे उसके लिए क्या फार्मूला बनेगा, तो अब जो फार्मूला होगा R cube plus R square T plus S I, ये हम लोग का फार्मूला अब यहाँ बनेगा तीन साल के लिए। इसको लिखना कैसे है हम लोग को, अब इसका दो अंक लेना है। और सेकंड में पॉइंट दो अंक बाद, इसमें जो भी आएगा इसका दो अंक को वैल्यू लिखना है। प्लस पता है हम लोग सिर्फ इंडिकेशन के लिए देते हैं, इसको सॉल्व करके जो भी आएगा उसमें दो अंक के बाद यहाँ पे और पॉइंट लगा देना है। और फिर एस आई जो कि पहले हम लोग पढ़ चुके हैं आर इंटू टी वो। तो जैसे कुछ एग्जांपल देख लेते हैं इसमें भी, जैसे अगर आर दिया हुआ है पाँच प्रतिशत, टाइम है तीन साल, तो इसका अगर सी आई निकालने के लिए बोला जाए तो कैसे निकालेंगे, तो पहले सबसे पहले है आर क्यूब, आर क्यूब मतलब पाँच का क्यूब होगा एक सौ पच्चीस, तो दो अंक लेना है हम लोग को यहाँ पे लिखना है इसका, लिख लिया ऐसा, एक कैरी रहेगा अभी। सेकंड स्टेप में है आर स्क्वायर टी, तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस को तीन से इंटू करेंगे पचहत्तर और एक कैरी छिहत्तर, दो अंक है लिख लेना है। और पॉइंट ऐसा ही मतलब आर इंटू टी, तो पाँच गुना तीन पंद्रह, इतना प्रतिशत होगा। तो जो भी राशि देगा उसका हम लोग इतना प्रतिशत निकाल देंगे तो वो सी आई निकल जाएगा उस राशि का।
चलिए एक और देखते हैं हम लोग। अगर आर दिया हुआ है आठ प्रतिशत, टाइम है तीन साल, सी आई निकालना है। सबसे पहला काम आर क्यूब, तो क्योंकि आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह, तो यहाँ लेंगे हम लोग बारह। फिर है आर स्क्वायर टी, चौंसठ को तीन से इंटू करेंगे तो <clears throat> यह हो जाएगा वन नाइन्टी टू और five, one ninety seven, ninety seven यहाँ लेंगे, वन कैरी हो जाएगा, आठ को तीन से करेंगे चौबीस और एक हो जाएगा ये पच्चीस। तो ये इतना प्रतिशत निकालेंगे तो वो वैल्यू उसका आ जाएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। सी आई बराबर फॉर्मूला बना था हम लोग का S I plus R square T plus R cube. अब अगर इसी में तीन साल का अंतर निकालने के लिए बोला जाए तो इसको उठा के इधर ले आएंगे, C I minus S I बराबर R square T plus R cube. ये तीन साल का फॉर्मूला बनेगा। लिखना कैसे है इसको, इसका दो अंक लेना है। और इसमें पॉइंट दो अंक के बाद। तो ये हो गया हम लोग का तीन साल का एस आई सी आई का अंतर का फॉर्मूला। चलिए एक एग्जांपल देख लेते हैं इसमें भी हम लोग। जैसे अगर पी दिया हुआ है एक हज़ार, आर दिया हुआ है दस प्रतिशत, टाइम है तीन साल। तो अगर हमसे पूछ लिया ये इसमें C I minus S I का अंतर क्या होगा, तो सबसे पहले सी I S I का जो निकालते हैं हम लोग कैसे निकालते हैं वो देखते हैं। अंतर जो निकलेगा आर क्यूब, तो आर क्योंकि दस है, इसका क्यूब कितना होगा एक हज़ार, दो अंक लेंगे, दस कैरी रहेगा। फिर था आर स्क्वायर टी, तो दस का स्क्वायर हो जाएगा सौ और तीन से इंटू करेंगे तो ये तीन सौ, और कैरी था दस, तीन सौ दस का दस यहाँ पॉइंट यहाँ और तीन इधर आ जाएगा, इतना प्रतिशत। तो जो राशि दिया है उसका हम लोग थ्री पॉइंट वन प्रतिशत निकाल देंगे, मतलब इकतीस।
ये हो गया तीन साल का। चलिए अब इससे जुड़े हुए कुछ क्वेश्चन किस टाइप से आ सकते हैं उसको हम लोग देखते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन हम लोग के पास है, किसी धनराशि पर पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्षों के चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का अंतर पंद्रह रुपये हो तो वह धनराशि क्या है? तो देखिए दो साल का अंतर है, तो हम लोग दो साल वाला अभी निकाले थे, C I minus S I, क्या था फॉर्मूला? आर स्क्वायर. तो आर क्योंकि हम लोग के पास पाँच है तो पाँच का स्क्वायर और पॉइंट दो अंक पे, तो इतना प्रतिशत बराबर है। देखिए वैल्यू दिया हुआ है कितना, पंद्रह, ये दोनों बराबर होगा, दोनों अंतर है, ये भी अंतर है, ये भी अंतर है। तो अगर हम लोग को सौ प्रतिशत का वैल्यू निकालना हो तो क्या करना होगा, इस पंद्रह को डिवाइड कर देंगे जीरो पॉइंट टू फाइव से और इंटू कर लेंगे सौ से, पॉइंट को हटाएंगे, दो जीरो बैठा लीजिए, इस पच्चीस से काटते हैं इसको हम लोग, चार दो जीरो, इंटू करेंगे तो ये साठ में दो जीरो मतलब छः हज़ार, इसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। पाँच हज़ार रुपये की धनराशि पर दस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? देखिए अब तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है तो सी आई का प्रतिशत निकाल लेते हैं हम लोग पहले। तीन साल वाला क्या था फॉर्मूला, आर क्यूब, तो आर का क्यूब हो जाएगा, क्योंकि दस है तो ये हो जाएगा एक हज़ार, दो जीरो लेंगे। फिर था आर स्क्वायर टी, तो ये दस स्क्वायर, दस का स्क्वायर हो जाएगा सौ और तीन से इंटू करेंगे तो तीन सौ और दस, तीन सौ दस का यहाँ पे दस, ये पॉइंट आ जाएगा। और यहाँ पे आता है एस आई, तो एस आई मतलब आर इंटू टी, दस को तीन से इंटू करेंगे तीस और कैरी तीन, थर्टी थ्री, इतना प्रतिशत। जो वैल्यू दिया है इसका निकाल लेंगे इतना प्रतिशत हम लोग, तो पाँच हज़ार का थर्टी थ्री पॉइंट वन प्रतिशत, दो जीरो से दो जीरो कटेगा। चलिए एक जीरो बटा लेते हैं, इंटू करते हैं, पाँच को पाँच, पंद्रह, एक सोलह, तो सोलह सौ पचपन, मतलब ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर होगा। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन और है हम लोग के पास। किसी धनराशि पर पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्षों के चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का अंतर छिहत्तर पॉइंट दो पाँच है तो वह धनराशि क्या है? देखिए तीन साल का अंतर दिया हुआ है, तो तीन साल के लिए हम लोग के पास क्या फॉर्मूला था, C I minus S I का, फार्मूला था R cube plus R square T. तो आर क्यूब मतलब 125 का लेंगे हम लोग 25, एक कैरी रहेगा तो ये हो जाएगा पाँच का स्क्वायर पच्चीस और तीन से इंटू करेंगे तो पचहत्तर और एक छिहत्तर पॉइंट लग जाएगा, इतना प्रतिशत। इसके बराबर दिया हुआ देखिए ये वाला राशि, तो ये दोनों आपस में बराबर हो जाएगा। हम लोग को राशि निकालना है मतलब सौ प्रतिशत, तो seven six point two five divide करेंगे इसको zero point seven six two five और इंटू कर देंगे सौ से। देखिए यहाँ पॉइंट हटेगा, ये दो जीरो बैठेगा, यहाँ पे पॉइंट के बाद चार अंक था तो चलिए यहाँ पे चार जीरो बैठा लेते हैं इसके बदले में, काट देते हैं इस दो जीरो से इस दो जीरो को, और ये पूरा ये पूरा कट जाएगा, बचेगा चार जीरो मतलब दस हज़ार। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही आंसर होगा। उम्मीद करता हूँ आप लोग को इसका सीआई का ये जो सेकंड पार्ट है अच्छे से समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया किसी को तो इससे पहले जो पार्ट वन डाला हुआ है हमारा, उसे आप लोग ज़रूर देखें, हमारे प्लेलिस्ट में है वो, हमारे चैनल में जाके देखें आप। तो उसको देखने के बाद अगर ये देखिएगा तो आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आएगा। और इसमें जो भी दिक्कत होगा आप लोगों को उसे कमेंट करके अवश्य बताएं। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर करें और हमारे कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर लिखें आपको ये वीडियो कैसा लगा। इस चैनल में अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ये हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचे आपके पास सबसे पहले। इससे जुड़ा हुआ अगर आप क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में pdf file का लिंक दिया हुआ है, उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।